तो भाइयों, जब आप INSTAGRAM पर स्टोरी लगाते होंगे तो सिंपली वहां पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलती होगी। तो जैसे कि मैंने यहां पर स्टोरी के ऑप्शन पर क्लिक किया, भाइयों यहां पर मैं एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूं। फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो टेक्स्ट का ऑप्शन है, कुछ लोगों के मोबाइल फ़ोन में INSTAGRAM में ये टेक्स्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। मेरे मोबाइल फ़ोन में भी ये टेक्स्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया एंड भाइयों ये अब मेरे मोबाइल फ़ोन में टेक्स्ट का ऑप्शन आने लगा है। मैंने ऐसा कौन सा तरीका मतलब कि लगाया ताकि यहाँ पर मेरी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि यदि आपके भी मोबाइल फ़ोन में यदि ये टेक्स्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो फिर किस तरीके से आएगा। जो मैंने तरीके लगाए वो सभी आज की इस वीडियो में बता दूंगा। चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट बात, यदि आप चैनल पर नए हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। INSTAGRAM पर आप चाहो तो मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरा INSTAGRAM USER NAME है rahultechtips01। तो भाइयों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपली आपको सबसे फर्स्ट नंबर पर अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन करना है। यदि आपके मोबाइल फ़ोन में ऐप स्टोर है तो आप ऐप स्टोर को ओपन कर सकते हो। उसके बाद भाइयों यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है INSTAGRAM। जैसे ही आप INSTAGRAM टाइप करके सर्च करोगे, यहाँ पर आपको देखना है कि INSTAGRAM में कोई अपडेट तो नहीं आया है। यदि अपडेट आता है तो सिंपली आपको सबसे फर्स्ट नंबर पर INSTAGRAM को अपडेट कर लेना है, अपडेट के ऑप्शन पर क्लिक करके। यदि भाइयों अपडेट का ऑप्शन नहीं आता है तो कोई बात नहीं, मैं अभी आपको मैं बता रहा हूँ कि आगे आपको क्या करना है। तो यहाँ पर सिंपली यदि आपके मोबाइल फ़ोन में अपडेट नहीं आया है तो आपको दूसरा तरीका अप्लाई करना है। दूसरे तरीके के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है ऐप्स। जैसे ही आप ऐप्स लिखकर सर्च करोगे आपके मोबाइल फ़ोन में कुछ इस तरीके से यहाँ पर ऐप्स आ जाएंगे। यदि ऐप्स का ऑप्शन नहीं आता है तो भाइयों आपको मतलब मैनुअली ऐप्स वाले ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पर मेनली मोबाइल फ़ोन में आ चुका तो मैं यहाँ पर ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। सेकंड नंबर पर मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। <clears throat> तो भाइयों जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, यहाँ पर आपको सर्च बार में क्या टाइप करना है, यहाँ पर आपको लिखना है INSTAGRAM। जैसे ही आप INSTAGRAM लिखकर सर्च करोगे तो यहाँ पर हो सकता है पहली बार में नहीं आए, तो सिंपली आपको दोबारा कुछ इस तरीके से INSTAGRAM लिखकर सर्च कर देना। तो यहाँ पर आप देखोगे तो INSTAGRAM आ जाएगा। आपको इसी पर एक बार क्लिक करना है एंड भाइयों यहाँ पर आपको इस क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्लियर कैच के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लियर कैच के ऑप्शन पर क्लिक करके ओके के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, उसके बाद भाइयों आपको INSTAGRAM में स्टोरी लगा के चेक करना है। तो वहाँ पर जो टेक्स्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा था वो आने लगेगा। यदि अभी भी ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व नहीं होती है तो अब भाइयों आपको अगला तरीका फॉलो करना है, वो कौन सा है, उसके लिए सिंपली आपको फिर से अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन करना है एंड भाइयों यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है INSTAGRAM।
जैसे कि मैं यहाँ पर सिंपली लिख कर सर्च कर देता हूँ। जैसे ही भाइयों मैंने यहाँ पर INSTAGRAM सर्च किया, यहाँ पर मेरे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है INSTAGRAM के पास में बीटा, आपके मोबाइल फ़ोन में INSTAGRAM के पास में बीटा नहीं लिखा होगा। तो भाइयों यहाँ पर सिंपली एक नीचे ऑप्शन है you are a beta tester, लेकिन आपके मोबाइल फ़ोन में लिखा होगा ज्वाइन अ बीटा वर्जन। यहाँ पर मेरे मोबाइल फ़ोन में है लीव, आपके मोबाइल फ़ोन में होगा ज्वाइन का ऑप्शन। आपको सिंपली ज्वाइन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, मतलब कि आपको INSTAGRAM का बीटा वर्जन ज्वाइन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक चले जाना है। आपको 10-15 मिनट बाद यहाँ पर फिर से प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करके यहाँ पर आपको INSTAGRAM सर्च करना है। तो आप देखोगे तो यहाँ पर आपके अभी मोबाइल फ़ोन में INSTAGRAM के पास में बीटा लिखकर आ जाएगा। तो समझो कि आपने INSTAGRAM का बीटा वर्जन ज्वाइन कर लिया हुआ है। उसके बाद भाइयों यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आएगा, क्योंकि जो INSTAGRAM का बीटा वर्जन है इसमें बहुत ज़्यादा अपडेट आते हैं, तो आपको अपडेट करते रहना है। आपको मतलब कि रेगुलर दो चार बार यहाँ पर चेक करना है। तो जैसे ही कोई अपडेट आता है आपको तुरंत अपडेट कर लेना है। आपको अपडेट मतलब कि करते रहना है। तो आप देखोगे कि एक दो दिनों में आपकी ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। यदि फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको INSTAGRAM को एक बार अनइंस्टॉल करना है। उसके बाद भाइयों आपको फिर से इंस्टॉल कर लेना है। तो आप देखोगे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यदि प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है इन सभी तरीकों को अपनाने के बाद, तो आप मुझे INSTAGRAM पर डीएम कर सकते हो। भाइयों मेरा INSTAGRAM USER NAME है rahul tech tips, आप मुझे यहाँ पर मैसेज करना, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। एंड भाइयों मुझे प्रॉब्लम आ रही थी तो मैंने इसी तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया। लास्ट वाले तरीके से यहाँ पर मैंने INSTAGRAM का बीटा वर्जन ज्वाइन किया एंड यहाँ पर अपडेट आए तो मैंने दो तीन बार अपडेट किया हुआ था, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी। तो भाइयों आपको इसी तरीके को अपनाना है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को LIKE करना। तो यार तब तक के लिए बाय।